नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Full Time Trader कब बनना चाहिए। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, हो सकता है आपका लाइफ भी बदल सकता है। ये मैं अपना एक्सपीरियंस के साथ में बोलूँगा। बहुत ऐसे लोग स्टार्टिंग में मार्केट में आते हैं, Full Time Trader बनने के बारे में सोच लेते हैं। ये सबसे बड़ा गलती है, उसका सबसे बड़ा लाइफ का मिस्टेक है। इसी कारण से लोग बर्बाद भी हो जाते हैं और लॉस हो जाता है, फिर मार्केट को छोड़ के वो चले जाते हैं। आते हैं मार्केट में Full Time Trader बनने के लिए, लेकिन वो लॉस करते हैं, लॉस करके लॉस हो जाता है तो लास्ट में मार्केट को छोड़ के चले जाते हैं और उसको ब्लेम डालते हैं कि मार्केट ये गलत है, ये एक गैम्बलिंग है। तो मैं आज अपने एक्सपीरियंस के साथ में बताने वाला हूँ कि Full Time Trader कब बनना चाहिए, कब सही है, कब गलत है, कब नहीं, कब नहीं बनना चाहिए, कब नहीं, कब बनना चाहिए। बहुत सिंपल और आसान तरीका बताऊंगा जिससे आपका लाइफ भी बदल सकता है और आने वाले समय में आप भी Full Time Trader बन सकते हैं, जैसे मैं फॉलो किया था। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मैं अपना बताऊं कि मैं मार्केट में 2021 से एंट्री लिया हूं। आ, मैं आपको 2-3 मंथ हो गया, 2-3 मंथ पहले ही मैं फुल टाइम ट्रेडिंग करने के बारे में फैसला किया और मैं Full Time Trader हूँ। तो आप बोलेंगे भाई आप ऑलरेडी 2021 से मार्केट में हो, तो आप 2-3 महीना पहले Full Time Trader के बारे में क्यों सो, सोचे, इससे पहले क्यों नहीं आए? इससे पहले इसलिए नहीं आए कि इससे पहले मेरा लॉस होता था और मैं लॉस होता था तो Full Time Trader कैसे बन सकते हैं, है ना। तो चलिए कैसे मैं कैसे किया हूँ, कैसे बना हूँ, बहुत सिंपल और आसान तरीका मैं बताऊँगा कब आपको बनना चाहिए, है ना। तो देखिए, सबसे पहले आप जैसे Full Time Trader बनना चाहते हो तो स्टार्टिंग में ऐसे इजीली नहीं है कि आप आज से मार्केट में स्टार्ट किए तो आज स्टार्टिंग में ही आपको Full Time Trader बनना है, नहीं, ऐसा कभी गलती ना करें। सबसे पहले आपको कोई जॉब हो, कोई ना कोई स्टार्टिंग में पैसिव इनकम चाहिए। पैसिव इनकम यानी कि आपका जॉब भी हो सकता है या आपका खुद का बिजनेस भी हो सकता है या आपका इनकम सोर्स कुछ भी हो सकता है। इनकम सोर्स कुछ भी है तो उस तो उस ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ इनकम सोर्स कुछ हो रहा है कि अगर मार्केट में आपका लॉस भी हो जाए तो वहाँ से कैपिटल लेके फिर से अगेन आप ट्रेडर ट्रेडिंग कर सकते हैं, क्यों लॉस होता है बराबर मार्केट में। स्टार्टिंग में आपको कम से कम 1 ईयर, मतलब एक साल आपको ट्रेडिंग के ट्रेडिंग से पैसे कमाने के बारे में सोचना ही नहीं है कि मेरा ट्रेडिंग से पैसा आ सकता है। आ गया तो बहुत खुशी की बात है, अगर नहीं आ रहा तो सोचना ही भी मत। स्टार्टिंग में जिस प्रकार हम लोग 20 साल पढ़ाई करते हैं, 20 साल, 25 साल, 30 साल पढ़ाई करते हैं, तब मुझे कोई अच्छा जॉब मिलता है। आजकल के डेट में मिलता भी नहीं है, वो भी 20,000 25,000 का मिलता है, इतना पढ़ाई करने के बाद भी। लेकिन यहाँ पे लोग मार्केट में आते ही बोलते हैं कि आज से मैं ही लाखपति बन जाऊंगा, करोड़पति बन जाऊंगा, 6 महीना में करोड़पति बन जाऊंगा, लाखपति बन जाऊंगा, जिसकी वजह से वो ट्रैप हो जाते हैं, लॉस होता है, वो बर्बाद हो जाते हैं। तो आपको एक साल कम से कम मेरे हिसाब से, मैं अपने एक्सपीरियंस का अभी सोचोगे कि भाई मुझे बनना है, तो एक साल आप अपने हिसाब, मेरे हिसाब से कि आप ट्रेडिंग में से Full Time Trader बनने के बारे में तो सोचना ही नहीं मत, बस आप ये आप ज़रूर करना कि आपको एक चीज़ करना है, क्या ये कि आपको सीखने पर फोकस करना है। स्टार्टिंग में एक साल में आपको अच्छे से सीख लोगे नहीं, एक साल में इजीली या मेहनत करो तो इजीली आप सीख सकते हो। हो सकता है उससे पहले भी सीख सकते हो, छः में छः महीना में भी आप सीख सकते हो, लेकिन कम से कम एक साल मार्केट को दो सीखने के लिए। कैपिटल आप अगर आ, इसके बाद डिसाइड करो कौन सा इंडेक्स में किस चीज़ में आप ट्रेड करना चाहते हैं, वो आप पे डिपेंड है। स्टार्टिंग में मार्केट में आ रहे थे मेरे हिसाब से आप इक्विटी में ट्रेड करो, स्विंग ट्रेडिंग करो स्टॉक में, जो निफ्टी फिफ्टी स्टॉक है उसी में आप किसी भी स्टॉक में आप ट्रेड कर सकते हैं। आपको बहुत सारे ऐसे वीडियो मिल जाएगा जो जिसमें ज़्यादा वॉल्यूम है, किसमें ज़्यादा कम है, तो आपको निफ्टी फिफ्टी स्टॉक में आपको स्विंग ट्रेडिंग करना है। अभी कब करना है, जिस दिन मार्केट बहुत गिरता है उस दिन आपको पैसा एंट्री लेना है, लगाना है, जब बढ़ता है उस दिन आपको एग्जिट हो जाना है। सिंपल तरीका मैं बता रहा हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल आप, जैसे मैं बैंक निफ्टी में ट्रेड करता हूँ ओनली फॉर, तो बैंक निफ्टी का मैं मुझे बैंक निफ्टी का बहुत ऐसी जो है आई सी आई सी हो गया, H D H D F C हो गया, एक्सिस हो गया, एस बी आई हो गया, तो मुझे पता आ रहा था कि मार्केट गिरता है तो एक दो दिन में रिवर्स भी हो, रिकवर हो भी जाता है। तो मैं अपने एक्सपीरियंस बोलता हूँ, आप ऐसा गलती ना करना, अपना अपना एनालिसिस के बेस पे करना। तो जिस दिन मार्केट बहुत गिरता है उस दिन मैं उसमें स्टॉक में बाई कर लेता हूँ, जब बढ़ता है तो मैं सेल कर देता हूँ। तो वो है स्टार्टिंग में आप इक्विटी में निफ्टी फिफ्टी में ओनली फॉर आप स्विंग ट्रेडिंग करो कम से कम छः महीना, और इसके बाद पहले आप इस करो, इसके लिए आपको पहले डीमेट अकाउंट खोलना पड़ेगा। आपको ट्रेडिंग में sharemarket में आने से पहले आपको डीमेट अकाउंट खोलना पड़ेगा। तो डीमेट अकाउंट मेरे मेरा बेस्ट ब्रोकर है Upstox, तो मेरे साथ आप Upstox लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप ज्वाइन कर लेना। और इसे मेरे लिंक के थ्रू आप ओपन करते हैं, जो जो मेरा प्रीमियम चैनल है इसमें भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। और मैं इसमें बहुत ऐसे सारे अच्छा अच्छा बुक के बारे में बताऊंगा, ये बुक सुनना चाहिए, कुकू एफ एम में ये बुक आपको पढ़ना चाहिए, आ, आप हमसे बात भी कर सकते हैं। तो Upstox का लिंक इन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको डीमेट अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो डीमेट अकाउंट आप Upstox को बना सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है, वो अच्छा वर्क करता है। मैं मैं दो तीन ऐसे ब्रोकर का रखा हूँ, लेकिन मुझे Upstox बेस्ट लग रहा है, मैं यूज करता हूँ। अच्छा इसका चार्ट भी अभी मैं जो आपको चार्ट दिखा रहा हूँ वो Upstox का है। तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मेरे लिंक के थ्रू ओपन कीजिए। और ओपन करने के बाद एक दो ट्रेड लीजिए, स्क्रीनशॉट मेरा इंस्टाग्राम पर मिल भेज दीजिए और अपना मोबाइल नंबर के साथ मैं आपको प्रीमियम चैनल में ऐड कर दूंगा। इसमें आप हमसे बात भी कर सकते हैं अगर प्रॉब्लम हो आने वाले, और मैं आपको अच्छा अच्छा बुक बताऊंगा ये सुनने के लिए।
ये चलिए शुरू। डीमैट अकाउंट खोलने के बाद आपको सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस सीखना है, नहीं तो मैं बोलूँगा सबसे पहले आपको फंडामेंटल एनालिसिस सीखना है। फंडामेंटल एनालिसिस में आप आ, इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया हूँ, आप देख भी सकते हैं। यूट्यूब देखिएगा, अंदर में आपको मिलेगा SANJEEV SINGHANIA fundamental analysis, search करेंगे तो आ जाएगा। आपको फंडामेंटल एनालिसिस सीखना है। दोस्तों मैं स्टेप बाय आप बोलेंगे फुल टाइम आप क्या क्या सिखा रहे हो, लेकिन मैं बोल रहा हूँ सर आपको अच्छे के लिए मैं बोल रहा हूँ। ये सीखना है फंडामेंटल एनालिसिस में क्या होता है, मैं आपको ये भी बता दूँ। जैसे आपको बैलेंस शीट आपको पढ़ना आना चाहिए, फाइनेंशियल आपको पढ़ना आना चाहिए, प्रॉफिट लॉस पीएनएल आपको पढ़ना आना चाहिए, क्वार्टर रिजल्ट आपको पढ़ना आना चाहिए, आपको और भी पी रेशियो हो गया, आरओई क्या हुआ, आरओसी क्या होता है, पीजी रेशियो क्या होता है, और बहुत ऐसे सारे इंडिकेटर होता है, या ईपीएस होता है। तो मैं इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बना के देखा हूँ कि कैसे आप बेस्ट स्टॉक चूज कर सकते हैं जो लॉन्ग टाइम के लिए। तो फंडामेंटल एनालिसिस आपको सीखना है, यूट्यूब पे भी आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे सर्च करना फंडामेंटल कोर्स, तो बहुत सारे ऐसे वीडियो आएगा। उसका आप यहाँ यूट्यूब आप सर्च करना फंडामेंटल कोर्स, बहुत सारे ऐसे बोलेंगे तो मैं भी लेके आऊँगा, ऐसे मैं लेके आया भी हूँ, आप देखिएगा मैं फंडामेंटल एनालिसिस कैसे करें, स्टॉक कैसे करें, तो मैं लेके आया हूँ, आप देखना। तो ये सीखने के बाद, ये सीखने के बाद आपको क्या करना है, टेक्निकल एनालिसिस सीखना। टेक्निकल एनालिसिस आपको सीखना आना चाहिए। टेक्निकल में आपको मैं बोल देता हूँ, बेसिक से लेके एडवांस तक भी बोल देता हूँ। स्टार्टिंग में आपको प्राय रेजिस्टेंस सपोर्ट लाइन क्या होता है, रेजिस्टेंस सपोर्ट लाइन स्ट्रेटजी, जैसे टेक्निकल में यहाँ पर लिख भी देता हूँ, वन मिनट। हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा होगा मेरा भाई तो, लेकिन क्या करें यार, आपको अधूरा नॉलेज हम देना नहीं चाहते हैं, देंगे तो पूरा अच्छे से नॉलेज देंगे। टेक्निकल एनालिसिस आपको जानकारी आना चाहिए। टेक्निकल एनालिसिस में हो गया स्टार्टिंग में सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या है, सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कैसे करें, जैसे मैं यहाँ पर सर्च भी लिख भी देता हूँ, आप सपोर्ट रेजिस्टेंस मैं लिख देता हूँ, आप, आप, आप कॉपी किताब लेके आइए या लिखिए, आप यहाँ पर आप लिखिएगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, ये लिख के रख लीजिए कॉपी किताब में, आप जरूर ये मेंशन कीजिएगा रेजिस्टेंस। और मैं बोल के आप इतना लिख नहीं सकता, मैं बोल के आपको बताता हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कैसे करें, support resistance strategy, support resistance draw करने का सही तरीका, ये आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे। मेरा भी वीडियो देखिए, मेरा भी बहुत सपोर्ट रेजिस्टेंस के मैं एक बहुत मास्टर क्लास लेके बना के डाला हूँ, दो घंटा का थोड़ा वीडियो है। अगर ये वीडियो आप सीख लेंगे, देख लेंगे, तो मैं गारंटी और दावे के साथ बोलता हूँ आप सपोर्ट रेजिस्टेंस में मास्टर बन जाओगे। इसके बाद, इसके बाद आपको क्या करना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस की जानकारी आपको हो गई। तो प्राइस एक्शन आपको सीखना है। प्राइस एक्शन, हाँ, प्राइस एक्शन मास्टर क्लास आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, price action master class, price action tradingstrategy, price action strategy, तो आपको बहुत सारे वीडियो आ जाएगा। मैं खुद लेके आने वाला हूँ प्राइस एक्शन पर वीडियो। थोड़ा मैं और भी रिसर्च कर रहा हूँ इस पर, इसलिए मैं लेके अभी नहीं आ रहा हूँ। मैं अच्छे से जो भी लाऊंगा सिंपल लाऊंगा और धमाकेदार लेके आऊँगा, ठीक है। प्राइस एक्शन के बारे में आपका अच्छा नॉलेज हो गया, सपोर्ट रेजिस्टेंस। इसके बाद आपको हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कैसे करें, सॉरी ड्रॉ कैसे करें, फिर ट्रेंड लाइन ड्रॉ कैसे करें, मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख देता हूँ ट्रेंड लाइन, आप यूट्यूब पे सर्च करना। इसके बाद आपको कैंडलिस्ट क्या होता है, कैंडलिस्ट में आपको कैंडलिस्ट का पूरा वीडियो देखना है। कैंडलिस्ट में आपको जैसे मैं अभी छोटा सा जैसे कैंडलिस्ट का जितना कैंडलिस्ट क्या होता है, कैंडलिस्ट पैटर्न यूट्यूब पे सारे बहुत सारे, इसका मैं बेस्ट चैनल का भी नाम बता देता हूँ, पुष्कर राज ठाकुर सर है जो बहुत अच्छे से बताते हैं। यहाँ पे आप देखिए एक प्लेलिस्ट बना हुआ है कैंडलिस्ट का, वो आप देख लीजिए और पूरा अच्छे से। इसमें हैमर, डोजी, मैं दो मैं ज़्यादा कैंडल को फॉलो नहीं करता मेरा भाई, मैं बेरिस हैम, बेरिस हरामी का मैं फॉलो करता हूँ। डोजी हो गया, हैमर हो गया और दो चार ऐसे कैंडल है, क्यों ज़्यादा बहुत चौरासी कैंडल तो इतना याद रखना सिंपल नहीं है। तो कैंडलिस्ट का आपको पूरा वीडियो देखना है। कैंडलिस्ट, कैंडल, कैंडलिस्ट, थोड़ा गलती हो गया तो उसको क्षमा मांगता हूँ। कैंडलिस्ट पैटर्न ये आपको पूरा देखना है, ठीक है। इसके बाद आता है फाइव में कैंडलिस्ट चार्ट हो गया, चार्ट, चार्ट पैटर्न भी आप लिख सकते हैं, कैंडलिस्ट चार्ट भी देखते हैं, चार्ट पैटर्न भी लिख लीजिए, चार्ट पैटर्न हो गया। अगर इस और इसमें आपको साइक्लो, इसके बाद में लास्ट में देखिए हर आपको टेक्निकल में क्या क्या सीखना है, support and resistance, price action, horizontal and draw कैसे करें, ट्रेंड लाइन ड्रॉ कैसे करें, कैंडलिस्ट पैटर्न, चार्ट पैटर्न, इस सब में आपको मास्टर बनना है। आप बहुत सारे यूट्यूब मिल जाएगा, आपको देख सकते हैं। पुष्कर राज ठाकुर का वीडियो देखिए, इसमें पूरा आपका इंक्लूड आ जाएगा। मैं, मैं भी धीरे धीरे लेते आऊँगा, थोड़ा अभी थोड़ा बिजी रहता हूँ मैं। इसके बाद आपको साइकोलॉजी में थोड़ा इम्प्रूव करना है। साइकोलॉजी क्योंकि साइकोलॉजी दोस्तों 80% वर्क करता है Trading में। बिना साइकोलॉजी का आप, आप Trading में सक्सेसफुल नहीं बन सकते। साइकोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो साइकोलॉजी के लिए एक बेस्ट बुक मैं बताता हूँ, ये आपको सुनना है। एक Tradingpsychology बुक है जो कुकू एफ एम पर आप सुन सकते हैं, एक वो Trading इन द जोन। ये दो वीडियो आप, दो बुक आप सुन सकते हैं। पढ़ना में आपको पढ़ने में इंटरेस्ट है तो आप बाय भी कर सकते हैं, अगर सुनने में आपको इंटरेस्ट है तो आप कुकू एफ एम का मैं लिंक इन डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसका भी सुन सकते हैं। कि ज़बरदस्त है, इसमें आप दो बार चार बार वीडियो सुनिएगा, साइकोलॉजी में आपको इम्प्रूव अच्छा मिलेगा। और मेंटली स्ट्रॉन्ग कैसे बने आपको ऑलरेडी बना हुआ है। Trading एटीट्यूड क्या होता है मैं ऑलरेडी वीडियो बना के रखा हूँ। तो इस सब में आपको मास्टर बनना है, ठीक है। ये करने के बाद आप आगे मैं आपको बताता हूँ। चलिए आपको क्या कैसे बनना फुल टाइम। आपको लगातार फंडामेंटल, आपको स्विंग Trading लगभग स्टार्टिंग में छः मंथ करना है। इसके लिए आपको फंडामेंटल एनालिसिस आपको सीखना आना चाहिए अच्छे से नॉलेज। तो फंडामेंटल में आपको ये है कि आप अच्छे स्टॉक कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, कौन सा आ, आ, सस्ते में स्टॉक मिल रहा है, कौन सा महंगा मिल रहा है। तो फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे तो इसमें आपको पता चल जाएगा। तो छः मंथ कम से कम स्विंग Trading आप छः मंथ नहीं कर सकते, तीन मंथ आप स्विंग Trading करो या छः मंथ मैं बोलूँगा। अगर इससे आपका प्रॉफिट आ रहा है तब आप ऑप्शन Trading में आओ। ऑप्शन Trading में आप डिसाइड कर लो कि आपको निफ्टी में ट्रेड करना है या बैंक निफ्टी में ट्रेड करना है या स्टॉक में। देखो ओनली फॉर मैं बैंक निफ्टी में करता हूँ तो बैंक निफ्टी एक बहुत ही ज़्यादा हाई वोलेटाइल इंडेक्स है, निफ्टी इससे कम है। तो स्टार्टिंग में बिगिनर तो आप निफ्टी में कर सकते हैं। निफ्टी में ओनली फॉर वन लॉट से आपको ट्रेड करना है। आप स्टार्टिंग में बीस हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हैं Trading वन लॉट से। मैं क्या बोल रहा हूँ, वन लॉट से ज़्यादा नहीं करना है, कम से कम तीन मंथ, तीन मंथ लगातार वन लॉट से आपको Trading करना है। इसके लिए आपको खुद का एक सेटअप बनाना पड़ेगा। Trading setup हो गया, मैं यहाँ पर बता भी देता हूँ। थोड़ा एंट्री आइट में आपको trading setup, trading tradingstrategy में पहले यहाँ पे लिख देता हूँ। इसके बाद ट्रेडिंग सेटअप हो गया, trading setup, stop loss लगाना, स्टॉप लॉस लगाने का सही तरीका एसएल लिख देता हूँ, एसएल लगाने का सही तरीका।
इस पर भी मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। इसके बाद आपका क्या सीखना है, मनी मैनेजमेंट। ठीक है दोस्तों, वीडियो ज़बरदस्त होने वाला है।
नहीं। कलुआ बोल रहा है
इसके बाद रिस्क मैनेजमेंट आपको सीखना है, ये इम्पोर्टेंट है।
तू एक करोड़ रोज कमा रहा है, तुम्हें दिक्कत होता है। मेरा पाँच हजार तेरे काम आ रहा है।
इसके बाद आपको
मैं अपने घर डबल रोटी खा रहा हूँ, मैं अपने घर
इसके बाद रिस्क टू रिवार्ड रेशियो। देखिए इसमें trading tradingstrategy क्या है, आपको खुद से एक स्ट्रेटजी बनाइए। आपको ऑलरेडी यूट्यूब पे बहुत सारे स्ट्रेटजी मिल जाएगा, मेरा खुद का स्ट्रेटजी में बनाया हूँ, उस पर भी आप देख सकते हो। और एक, एक ट्रेडिंग सेटअप बनाइए। ट्रेडिंग सेटअप के मतलब होता है कि आपको कहाँ बाई करना है, कहाँ सेल करना है, क्यों बाई करना है, क्यों सेल करना है, आपका स्टॉप लॉस कितना है, आपका टारगेट क्या है, आपका कितना लॉस हो सकता है, कितना प्रॉफिट हो सकता है, वो पहले से आपको पता होना चाहिए। मनी मैनेजमेंट के मतलब ये हो गया कि मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपया है तो ओनली फॉर दस हज़ार से ही ट्रेड करें, इससे ज़्यादा ना करें। तो रिस्क, रिस्क मैनेजमेंट का मतलब होगा कि अगर आप एक ट्रेड में कितना रिस्क ले रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप दस हज़ार से ट्रेड कर रहे हैं, जिसमें आप कितना रिस्क लेते हैं कि पाँच सौ रुपया रिस्क ले रहे हैं और हज़ार रुपये कमाना है, ये हो गया। तो ये आपको ये सब पूरा आप लिख सकते हैं चार्ट में, आप ये स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ये आपको सीखना है। ठीक है, आपको छः महीना इक्विटी में ट्रेड करना है, जो मैं बोल रहा हूँ। अगर नहीं कर पा रहा हूँ तो मेरा भाई आपके लिए शेयर मार्केटिंग नहीं है, आप छोड़ के जा सकते हो। आप चाहोगे स्टार्टिंग में मेरा पैसा आ जाए तो आप पैसा तो नहीं आएगा, लेकिन बर्बाद जरूर हो जाओगे। इसके बाद आपको जो प्रॉफिट आता है इक्विटी में, वो पैसा से आप ट्रेडिंग ऑप्शन ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो। ओनली फॉर निफ्टी में या बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में स्टार्टिंग बाद में बैंक निफ्टी में आना, आप तीन महीना निफ्टी में ट्रेड करो, निफ्टी में ज़्यादा कम वोलेटाइल रहता है। आपको आप खुद से सेटअप बनाओ, कहाँ बाई करना है, क्यों बाई करना है, क्यों सेल करना है, आपका स्टॉप लॉस कितना है, आपका टारगेट कितना है। आप जैसे ओनली वन लाइट लॉट से वन मंथ तीन मंथ आपको ट्रेड करना है। अगर तीन मंथ में लगातार वन लॉट से आप मंथ टू मंथ में बोल रहा हूँ, अगर प्रॉफिट में हो तीनों मंथ, मंथ टू मंथ बोला, हज़ार रुपया ही प्रॉफिट में हो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन प्रॉफिट में होना चाहिए। अगर प्रॉफिट में हो तो एक लॉट से दो लॉट आपको करना बढ़ाना है, फिर तीन महीना दो लॉट से ट्रेड करना है, दो लॉट मंथ टू मंथ आप प्रॉफिट में हो तो आप दो लॉट से तीन लॉट कीजिए। अगर प्रॉफिट में ना हो तो ओनली फॉर एक ही लॉट से ट्रेड कीजिए। अगर प्रॉफिट मारे तो आप धीरे धीरे लॉट बढ़ाइए, एक ही साइज नहीं पोजीशन किसी दिन आ, बहुत ऐसे लोग लॉ बर्बाद क्यों होते हैं, किसी दिन क्या करते हैं सौ क्वांटिटी से ट्रेड करते हैं, किसी दिन पाँच सौ क्वांटिटी से ट्रेड करते हैं, किसी दिन हज़ार क्वांटिटी से ट्रेड करते हैं, इसमें लोग बर्बाद हो जाते हैं। मान लीजिए आप पाँच सौ क्वांटिटी से ट्रेड कर रहे हैं तो आज आप मान लीजिए आपका प्रॉफिट हो गया, ठीक है, कल वही हज़ार क्वांटिटी से ट्रेड करेंगे तो फिर लॉस हो गया तो क्या हो गया, जो भी प्रॉफिट था वो भी लॉस में कन्वर्ट हो गया। तो इस सेम क्वांटिटी से रेगुलर ट्रेड कीजिए। प्रॉफिट में है तो धीरे धीरे क्वांटिटी बढ़ाइए और लेकिन रेगुलर ट्रेड उसी इतना ही क्वांटिटी से ट्रेड कीजिए, समझ गए। रिस्क मैनेजमेंट मतलब ये होता है कि आप एक ट्रेड में कितना रिस्क लेते हैं और कितना आप प्रॉफिट करते हैं। आप लगातार मान लीजिए आप प्रॉफिट में लगातार एक साल में आप लगातार प्रॉफिट में मंथ टू मंथ एक साल, एक साल तो आप सीखने में फोकस कर दिए, दूसरे साल साल मंथ टू मंथ प्रॉफिट प्रॉफिट में लगातार एक साल है, कम से कम दो साल तो देना पड़ेगा। तब आप आपको लग रहा है महीना से मैं जॉब, आप अगर पैसिव इनकम आप जॉब करते हैं, फॉर एग्जांपल जॉब या एनीथिंग कुछ भी करते हैं, तो आपको मान लीजिए आप जॉब करते हैं, जॉब में आपका तीस हज़ार रुपया सैलरी है, तो आप मंथ टू मंथ ट्रेडिंग से चालीस हज़ार रुपया मंथली कमा रहे हैं और भी हर मंथ लगातार एक साल, तो आप ट्रेडिंग जॉब छोड़ सकते हैं फुल टाइम, आप ट्रेडिंग में कन्वर्ट हो सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है तो मेरे भाई जॉब भी करो, ट्रेडिंग भी करो, दोनों साथ में करो। लेकिन जिस दिन आपका प्रॉफिट जॉब से ज़्यादा आ रहा है लगातार कम से कम छः से एक साल में बोल रहा हूँ, छः से एक साल प्रॉफिट में हो मंथ टू मंथ, तब आप फुल टाइम ट्रेडिंग ट्रेडिंग में कैरियर बनाने के बारे में सोच सकते हैं। अगर लॉस में हो तो जॉब भी करो, ये भी करो, दोनों साथ में करो। प्रॉफिट में आप आ गए तब आप कर सकते हो। तो ये सिंपल तरीका मैं बताया दोस्तों, अगर ये फॉलो करते हैं तो मैं अपना जैसे मैं फॉलो ऐसे मैं किया था, आप भी फॉलो करेंगे तो मैं दावे के साथ बोलता हूँ कि बहुत जल्दी आप एक दो साल में ट्रेड, देखो भाई आप सिंपल बोलेंगे कि एक साल दो साल में हो जाएगा तो ठीक है, लेकिन इतना जल्दी नहीं है, इतना आसान तो नहीं है, तो थोड़ा वक्त लगेगा, एक दो साल तो देना पड़ेगा, क्योंकि आप बीस हज़ार जॉब के लिए कम से कम तीन बीस साल पच्चीस साल दे सकते हैं, तो इसके लिए तो भाई दो साल तो आपको देना ही हो, क्योंकि इस, इसमें दो साल भी आप टाइम दे दिए ना तो आने वाले समय में आप हज़ारों नहीं लाखों कमा सकते हो, तो थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया कि मैं क्या बोला हूँ, आप कैसे Full Time Trader में कन्वर्ट हो सकते हो, कब बनना है कब नहीं बनना, मैं ये भी बता दिया। और ये आप ज़रूर इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि ये ज़रूरी है आपको ये सब सीखना। ये इसमें पहले मास्टर आप बनिए, स्क्रीनशॉट इसका आप ले सकते हैं जब मैं बोला हूँ। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा होगा, आप बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अच्छा लगा तो जरूर लाइक एंड कमेंट करें, और भाई का चैनल है यार ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप मार्केट में न्यू है तो सबसे पहले आपको डीमेट अकाउंट खोलना पड़ेगा, तो आप मेरा ऑफ स्टॉक का यूज कर सकते हैं, वो ज़बरदस्त ब्रोकर है, लिंक इन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
आ, तो आप ज़रूर ओपन कीजिए और ओपन करने के बाद आप अपस्टॉक का एक दो बार ट्रेड कीजिए इक्विटी में और इसका स्क्रीनशॉट मेरे इंस्टाग्राम पे आप भेज दीजिए। इंस्टाग्राम मेरा यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं आपको प्रीमियम बड़ा ग्रुप में आपको ऐड कर दूंगा। ये हमेशा का रहेगा आपका, हमेशा के लिए आप इसमें रहेंगे। और मैं हमेशा इसमें न्यू न्यू बुक बताता हूँ Trading के बारे में, लाइफ के बारे में। ये बुक पढ़िए, आप हमसे बातें भी कर सकते हैं, जो प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व भी कर सकते हैं बात करके। तो ये आप कर सकते हैं, इतना तो कर सकते हो। रियल में ट्रेडर बनना चाहते हैं तो भाई कुछ पाने के लिए थोड़ा बहुत तो इसमें तो मैं आपको पैसा ले नहीं रहा हूँ, फिर मैं बता रहा हूँ। तो अगर मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो आप ज़रूर जितना जल्दी हो सके इस प्रीमियम वाला ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में आप आइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर। वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक एंड कमेंट करें। आप भाई का चैनल यार जरूर सब्सक्राइब कर ले।